फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं, मैं Nilesh Kumar. तो आज का जो अपडेट है वह एग्ज़ाम और एग्ज़ाम फॉर्म से रिलेटेड है और लगने वाले डॉक्यूमेंट के बारे में आज मैं बताऊंगा, जो कि पीजी सेमेस्टर थर्ड जो सत्र है 19 से 21 का है और पीजी सेमेस्टर फोर जो है 18 से 20 का है। और लगने वाले जो डॉक्यूमेंट है उन्हीं के बारे में मैं आज बताऊंगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं आपको एग्ज़ाम फॉर्म में और एडमिशन में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो। तो यह नोटिस आज ही आई हुई है और इनको थोड़ा सा ध्यान से समझ लें, एग्जाम फॉर्म से रिलेटेड है और एडमिशन से रिलेटेड है। तो इसमें बोला गया है कि मुंगेर विश्वविद्यालय के अंतर्गत पीजी सेमेस्टर थर्ड जो सत्र आप देख रहे हैं, पीजी सेमेस्टर थर्ड का जो सत्र है 19 से 21 का जो सत्र है के छात्रों का जो एडमिशन होगा वह ऑनलाइन होगा। यहाँ पे आप कंफर्म हो जाए कि आपका जो एडमिशन होगा वह ऑनलाइन होगा, नामांकन और परीक्षा फॉर्म। तो एडमिशन का जो प्रोसेस है वह ऑनलाइन होगा और एग्ज़ाम का भी दोनों का होगा। और पीजी सेमेस्टर फोर का जो छात्र है यहाँ पे आप देख ले, जो सत्र है 18 से 20 है, उनका भी ऑनलाइन प्रोसेस के द्वारा ही एग्ज़ाम फॉर्म फिल होगा। और जो कि आपको भौतिक सत्यापन मतलब कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको करवाना होगा अपने विभाग में, जो कि डेट दिया है 14 से लेके 20 तक आपका महाविद्यालय में होगा। तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होगा। साथ ही जो डेट दिया है वह 14 से लेके 20 तक डॉक्यूमेंट वेरीफाई आप करवा लें अपने कॉलेज महाविद्यालय में, तभी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और अपना एडमिशन को ले सकते हैं। और इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में डॉक्यूमेंट क्या क्या लगने वाला उनको थोड़ा सा ध्यान से आप देख ले। पहला जो डॉक्यूमेंट के बारे में यह दिया गया है, डॉक्यूमेंट मतलब दस्तावेज होता है, जो कि पहला पॉइंट है पीजी सेमेस्टर थर्ड जो सत्र है 19 से 21 है, ऑनलाइन के नामांकन होगा आपका। और जो इसमें शर्त है इसमें कि ऑन उत्तीर्ण होना चाहिए या प्रमोटेड होना चाहिए। तो वैसे छात्र जो उत्तीर्ण और प्रमोटेड है जो कि सेमेस्टर वन और टू में, और कम से कम तीन विषय में उत्तीर्ण होना जरूरी है। तो यह जरूरी है कि आपको तीन सब्जेक्ट में पास होना जरूरी है। और इसके साथ अंक पत्र लगना लगने वाला है, जो कि सेमेस्टर वन का नामांकन रसीद लगने वाला और छायाप्रति करना जो कि अनिवार्य है। पीजी सेमेस्टर थर्ड का यह था। और दूसरा पॉइंट जो बताया गया है पीजी सेमेस्टर थर्ड का ही, इसमें बोला गया है कि पीजी सेमेस्टर थर्ड जो सत्र उन्नीस से इक्कीस का ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म के लिए आपको पीजी सेमेस्टर वन और टू का जो कि छात्र उत्तीर्ण है और या प्रमोटेड है, कम पार्ट वन सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू का कम से कम तीन सब्जेक्ट उत्तीर्ण होना जरूरी है। तो आपको क्या है, तीन सब्जेक्ट में पास होना जरूरी है। और लगने वाले डॉक्यूमेंट में अंक पत्र आपको लगने वाले हैं, प्रवेश पत्र लगने वाले हैं और नामांकन रसीद लगने वाले हैं जो कि अनिवार्य है। तो ये सब डॉक्यूमेंट आपको लगने वाले हैं जो कि पीजी सेमेस्टर थर्ड का या नोटिफिकेशन था, जो कि सत्र आप मैंने बताया अट्ठारह से उन्नीस से इक्कीस का है। और जो मैंने डॉक्यूमेंट बताया ये सब डॉक्यूमेंट आपको लगने वाले हैं और यहाँ भी डॉक्यूमेंट के बारे में मैंने अभी चर्चा किया। और अब मैं आपको पीजी सेमेस्टर तीसरा एक तीसरा एक चीज़ और पॉइंट दिया गया है पीजी सेमेस्टर थर्ड फोर का बारे में जो दिया गया है, जो कि सत्र है अट्ठारह से बीस का है और उनका भी ऑनलाइन भराएगा, जो एग्ज़ाम फॉर्म होगा वो ऑनलाइन होगा, जो कि सेमेस्टर वन टू थ्री का उत्तीर्ण का अंक पत्र लगने वाला है, प्रवेश पत्र लगने वाला है और नामांकन रसीद लगने वाला, जो कि अनिवार्य है। तो ये सब डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं पीजी सेमेस्टर फोर का, जो कि आपका एडमिशन होगा और छाया प्रति इनका आपको लगने वाला है और डॉक्यूमेंट वेरीफाई भी आपको करवाना होगा महाविद्यालय में। और एक नोट में जो लिखा है, नोट में कि विश्वविद्यालय के आदेशानुसार, निर्देशानुसार, जो कि पीजी सेमेस्टर वन टू और थ्री उत्तीर्ण है, मतलब कि जो सेमेस्टर वन टू और थ्री में पास है वही छात्र पीजी सेमेस्टर फोर के पर पीजी सेमेस्टर फोर में परीक्षा फॉर्म पत्र नहीं भर सकते हैं। मतलब कि जो छात्र प्रमोटेड है, पुनोत्तर मतलब होता है कि प्रमोटेड छात्र फॉर्म को फिल नहीं कर सकते। यहाँ पे कंडीशन दे दिया गया है कि आप फॉर्म को नहीं फिल कर सकते हैं। और दूसरा जो है, विभागाध्यक्ष से दस्तावेज सत्यापन के पश्चात ही काउंटर पर दस्तावेज जमा लिया जाएगा। आपको दस्तावेज वेरिफिकेशन करवाना जरूरी है, जो कि आपके महाविद्यालय में काउंटर पे ना दे दिया गया है, आपको वेरिफिकेशन भी करवाना होगा। उसके बाद एक पॉइंट और दिया गया है कि विश्वविद्यालय के जो आदेशानुसार जो है, in order to promoted students semester third candidates needs to pass in at least three subject of semester one and semester three of semester two. तो आपको तीन सब्जेक्ट में पास होना जरूरी है, जो कि निर्देश निर्देश भी निकाल दिया गया है, जो कि सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू में आपको तीन सब्जेक्ट में कम से कम पास होना जरूरी है। दूसरा जो पॉइंट लिखा है, in order to promoted semester four a candidate must clear all the semester one at least three paper and semester two at least three paper और सेमेस्टर थ्री। तो आपको सेमेस्टर वन में कम से कम तीन पेपर पास होना चाहिए, सेमेस्टर टू में भी तीन पेपर और सेमेस्टर थर्ड में भी तीन पेपर जो कि पास होना जरूरी है। और लास्ट जो लिखा हुआ है, लास्ट पॉइंट, तो one who has cleared semester one two और थ्री एग्जामिनेशन और they are allotted to fill the examination form of semester four. तो सभी पास होना जरूरी है सेमेस्टर वन, सेमेस्टर टू और सेमेस्टर थ्री, तभी आप एग्जाम फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो यह नोटिस आज ही आई हुई थी जो मैंने अभी आपको अपडेट बताया। और पहले आपको वेरिफिकेशन करवाना होगा अपने महाविद्यालय में और एग्ज़ाम का जो फॉर्म भराया जाएगा वह ऑनलाइन होगा और एडमिशन भी आपका ऑनलाइन होगा, जो कि सेमेस्टर थ्री और सेमेस्टर फोर के बारे में मैंने अभी आपको बताया।
सेमेस्टर थ्री है उन्नीस से इक्कीस है और सेमेस्टर फोर मैंने बताया अठारह से बीस होगा और ऑनलाइन आपका एडमिशन होगा और पहले दस्तावेज सत्यापन आपको कॉलेज में जाके करवाना होगा और कम से कम आपको जो कंडीशन है तीन सब्जेक्ट में पास होना जरूरी है। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे मैं आपको डेली अपडेट करता रहूँ। धन्यवाद।